स्वागत है आप सभी का tvbharat24 के इस न्यू वीडियो में। देश को हो सकता है कि डायबिटीज़ से थोड़ी राहत मिल जाए, क्योंकि सरकार ऐसे इंतजाम कर रही है कि आप चीनी कम ही इस्तेमाल करें। अगर ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करेंगे तो देश का बजट बिगड़ जाएगा, अगर कम इस्तेमाल करेंगे तो डायबिटीज़ पर कंट्रोल हो सकता है। तो तय आपको ये करना है कि आप देश का बजट बिगाड़ेंगे या आप चीनी को कम खाएंगे। लेकिन सरकार की तरफ से काम ऐसे हो रहे हैं कि चीनी को तो महंगा होना ही है। वो कितनी महंगी होगी ये भी समझेंगे, क्यों होगी, कौन सी नीतियाँ जिम्मेदार है, ये सब जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, g20 के बाद ऐसा क्या हो गया कि भारत की चीनी महंगी होने वाली है, हमारी आपकी चीनी महंगी होने वाली है, और इसको महंगा करके भी हमको क्या मिल जाएगा और मानवता को क्या मिल जाएगा, इसी पे चर्चा करेंगे। दोस्तों, चीनी का दाम ऊपर जाएगा, कितना ऊपर जाएगा, इसको आपको अगर समझना है तो पहले ये देखें कि पिछले एक महीने में इसका दाम 3% से ऊपर जा चुका है। लेकिन इसकी वजह मौसमी उतार चढ़ाव से नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक लंबे समय से स्ट्रैटेजी है जो चीनी के दाम को कहाँ से कहाँ ले जाएगी, ये हम और आप इसका अंदाजा नहीं लगा सकते। लेकिन एक सिनेरियो देखते हैं। दरअसल g20 के दौरान सरकार ने बायोफ्यूल अलायंस का ऐलान किया है। बायोफ्यूल्स का मतलब होता है कि ऐसे ईंधन जो सस्टेनेबल हो, यानी जो बायोडीजल वगैरह होता है। तो चीनी से जो एथेनॉल बनता है बायोडीजल में, तो वो एथेनॉल को बनाने के लिए करीब 20% की अब मिलावट की जाएगी, पहली चीज। दूसरी के ऐसा करने से क्या होगा कि एथेनॉल बनाने के लिए चीनी की जरूरत पड़ती है, तो चीनी से जो एथेनॉल बनता है बायोडीजल में, वो एथेनॉल बनाने के लिए करीब 20% की अब मिलावट होगी। ऐसा करने से क्या होगा कि एथेनॉल बनाने के लिए चीनी की बहुत जरूरत पड़ेगी, तो इससे शुगर की डिमांड बढ़ जाएगी। और भारत में जो शुगर मिल्स हैं उनके शेयर्स शूट कर गए हैं। तो 2021 से 2026 के बीच में जो असेसमेंट है, 28% बायोफ्यूल की डिमांड बढ़ने वाली है। भारत ने पिछले साल 36 लाख टन यानी कि 36 लाख टन के करीब 9% चीनी एथेनॉल बनाने में खपाई है। यानी जो एथेनॉल बनता है बायोडीजल में और बायोपेट्रोल में मिलाया जाता है, तो उसको मिलाने में 9% चीनी पिछले साल भारत सरकार ने खर्च की है। और ये 36 लाख टन तो पिछले साल की रिपोर्ट थी, अब आने वाले वक्त में इसकी डिमांड 45 लाख टन से 50 लाख तक हो सकती है 2023 के खत्म होते होते। दोस्तों, सीधी सी बात यह है कि जब आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल डला रहे हैं, उस पेट्रोल में एथेनॉल मिलाया जाएगा और डीजल में भी 20% एथेनॉल मिलाने की बात चल रही है। और जाहिर है कि जब एथेनॉल मिलाया जाएगा जो कि चीनी से बनेगा, तो चीनी आपको इस्तेमाल के लिए महंगी खरीदनी पड़ेगी। और चीनी के महंगा होने की वजह एक ये भी है कि हालिया में g20 के दौरान मोदी जी ने एक अलायंस लॉन्च किया है, और उसमें अमेरिका के प्रेसिडेंट उस वक्त मौजूद थे, ब्राजील के पीएम भी मौजूद थे, और इसके अलावा अर्जेंटीना, इटालियन और बांग्लादेश के पीएम भी मौजूद थे। india, ब्राजील, अमेरिका और दूसरे g20 फाउंडिंग मेंबर जो हैं इस अलायंस के, उन्होंने एक गठबंधन बनाया है। इसमें india और ब्राजील जो है 85% चीनी का इस्तेमाल करते हैं पूरी दुनिया में। ये गठबंधन में india और ब्राजील जो कि 85% चीनी का इस्तेमाल पूरी दुनिया में करते हैं। जाहिर सी बात है कि जो जो भी देश एथेनॉल बनाएंगे वो कहेंगे कि भैया india वाले चीनी हमें दे दो, ताकि हमारे बीच तो अलायंस है और भारत इनको चीनी देता जाएगा।
और अब तक के रिकॉर्ड के मुताबिक 85% जो एथेनॉल का प्रोडक्शन है वो भारत और ब्राज़ील करता है। तो मसला ये है कि जब हम चीनी को अमेरिका और ब्राज़ील को एक्सपोज करते चले जाएंगे तो फ़र्क सिर्फ चीनी पर नहीं पड़ेगा। इसको लेकर दुनिया भर में एक्सपर्ट्स अलग अलग तरह की रिसर्च कर रहे हैं। उसमें कई चीज़ें ये आ रही हैं कि सरकार जो बायोफ्यूल ला रही है ये पोल्यूशन फ्री है। जाहिर सी बात है पोल्यूशन फ्री तो नहीं है। कंपैरिजन ये किया जा रहा है कि डीजल से ज़्यादा ये पोल्यूशन करता है। एक तो प्रॉब्लम ये है। दूसरा मसला होगा लैंड यूज़ चेंज का। अगर मान लिया जाए शुगर की डिमांड बढ़ती है, जाहिर सी बात है फिर गन्ने की भी डिमांड बढ़ेगी। तो जो जो किसान दूसरी फसल उगा रहे हैं वो किसान भी कहेंगे कि भाई गन्ने के दाम अच्छे मिल रहे हैं, हम भी गन्ना उगाते हैं। लेकिन इससे दूसरी चीज़ों के agriculture कम हो जाएंगे तो उनके दाम भी बढ़ जाएंगे। तो कुल मिला के ये एक तरीके से जो सरकार डीजल को खर्च ना करके डीजल में कुछ और मिला के खर्च करना चाह रही है वो हमको भारी पड़ेगा। यानी कि कुल मिलाकर इसका असर फूड प्राइसेस पर भी पड़ेगा। दूसरे एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये रिपोर्ट भी आ रही है कि एथेनॉल का प्रोडक्शन भी इतना नहीं है कि पूरी दुनिया में उसकी ज़रूरत पूरी कर सके। तो इस बायोफ्यूल से बहुत सारी प्रॉब्लम इन्वायरमेंट की भी आने वाली है और डिग्रेडेशन भी होगा। तो दोस्तों इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। जब तक के लिए देखते रहिए tvbharat24 की डेली अपडेट्स।